दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ECOLOGICAL SUCCESSION, ठीक है। ENVIRONMENT की सीरीज हमने चलाई है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सभी एग्जाम में आपको पूछी जाती। अगर आप इस सीरीज़ को फॉलो नहीं करते, इसी को देखने आए हैं तो आप बाकी वीडियोस भी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी आपको मैं पुरानी वीडियोस जो हैं वो दे देता हूँ, प्लेलिस्ट में भी आप उसको देख सकते हैं। ENVIRONMENT एंड ECOLOGY की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये टॉपिक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ECOLOGICAL SUCCESSION। ECOLOGICAL SUCCESSION पे अभी दो मिनट में हम आते हैं। इससे पहले आप दो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हमारी पिछली वीडियो में छूट गई हैं, देखो हमने पिछली वीडियो में क्या पढ़ा अगर आपको याद होगा तो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा food chain, food chain, food web, food chain and food web. देखो फूड चेन फूड वेब पे सिंपल सी बात पता लग रही है कि एनर्जी ट्रांसफर हो रही है एक लेवल से दूसरे पे, एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खाएगा तो एनर्जी मिलेगी। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि फूड चेन में एनर्जी तो ट्रांसफर होती है, लेकिन फूड चेन के साथ साथ में पोल्यूटेंट्स भी ट्रांसफर होते हैं, पोल्यूटेंट्स भी ट्रांसफर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए पोल्यूशन, मान लो यहाँ पे एक तालाब है, ठीक है, तालाब है, ये तालाब के पास एक फैक्ट्री है, ये फैक्ट्री से कुछ हार्मफुल एफ्लुएंट्स निकले, यहाँ पे चले गए, सपोज मर्करी, मर्करी, तो इस मर्करी को यहाँ पे जो फाइटोप्लैंक्टन्स होंगे वो खाएँगे, जू प्लैंक्टन्स खाएँगे, इनको मछलियाँ खाएँगे, मछलियों को इंसान खाएँगे। तो दोस्तों जब इंसान खाएँगे तो उनमें भी ये आपको देखने को मिलेगा, ये जो मर्क्यूरी जो एलिमेंट है ये आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जापान की बात बता रहा हूँ, ऐसा जापान में हुआ था एक बार, मिनामाटा डिसीज अगर आप देखेंगे वो तो उसके रिगार्डिंग कन्वेंशन हुई है, चलो उसमें नहीं जाते, तो आप देखेंगे लोग मर्करी इनहेल कर देते हैं, कैसे फूड चेन के थ्रू होता है वो सारी की सारी बातें, ठीक है। तो उसको पोल्यूटेंट्स भी ट्रांसफर होते हैं। इससे रिलेटेड दो बातें आपको पढ़नी है, bioaccumulation, biomagnification. Jammu and Kashmir sub inspector police में ये सवाल आपसे पूछा गया था, व्हाट इज बायो एक्यूमुलेशन या पता नहीं मैग्निफिकेशन, दोनों में से एक सवाल था। बायो एक्यूमुलेशन, देखो बायो एक्यूमुलेशन का सिंपल मतलब है एंट्री। जब पोल्यूटेंट्स की एंट्री पहली बार किसी फूड चेन में होगी उसको बोलेंगे बायो एक्यूमुलेशन, बायो एक्यूमुलेट हो जाना, ठीक है जी। It refers to how pollutants enter ये फूड चेन, तो ये इसको हम क्या बोलेंगे, सिर्फ और सिर्फ एंट्री, ठीक है जी। In bioaccumulation there is increase, अच्छा ये आ गया आपका, sorry wait, bioaccumulation there is increase in concentration pollution, no no, अच्छा छोड़ें, ठीक है। आपको समझना है एंट्री ऑफ पोल्यूटेंट्स तो क्या हो जाएगा, बायो एक्यूमुलेशन। नाउ दोस्तों एंट्री हो चुकी है, अब एंट्री होने के बाद में ये हर लेवल पे जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता लेवल। फॉर एग्जाम्पल यहां पे है फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन, इनको खा रहे हैं इंसेक्ट्स, इनको खा रही हैं फिशेस, इनको खा रही हैं बड़ी वाली फिशेस, ठीक है दोस्तों, ठीक। अब मान लो ये फिश है, ठीक है, ये फिश है, जब ये इंसेक्ट्स को खाएगी, कोई एक इंसेक्ट तो नहीं खाएगी, एक इंसेक्ट तो नहीं खाएगी, ये बहुत सारे इंसेक्ट्स खाएगी, दस बारह इंसेक्ट खाएगी। तो मान लो एक, एक एक इंसेक्ट में एक एक ग्राम पोल्यूटेंट है, तो आप देखेंगे ये दस ग्राम ये पोल्यूटेंट खा लेगी, ठीक है। ये बड़ी वाली मछली तो ये छोटी मछलियों को खाएगी, सौ मछलियां खा लेगी, तो आप देखेंगे पोल्यूटेंट्स आगे जो है वो और बढ़ के चला जाएगा। तो यानी मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे आपके ट्रॉपिक लेवल्स बढ़ेंगे, एक लेवल से दूसरे पे जाएंगे, इस पोल्यूशन की जो कॉन्सेंट्रेशन है, अमाउंट है, ये बढ़ता चला जाएगा और इस बढ़ते हुए अमाउंट को ही बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन। दोस्तों मैग्निफिकेशन का मतलब ही होता है मैग्नीफाई करना, एम्पलीफाई कर देना, किसी चीज़ को बढ़ा देना। तो यहाँ पे क्या बढ़ेगा, it refers to tendency of pollutant to concentrate as move one trophic level to next. In biomagnification, there is increase in concentration of pollutants from one level to another in the food chain. Increase in concentration. Concentration is tend to increase at each level. बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती एंट्री बायो एक्यूमुलेशन, एंट्री होने के बाद में बढ़ना बायो मैग्निफिकेशन। दो बड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म्स है, याद रखेंगे। नाउ अभी आ जाए ECOLOGICAL succession. ECOLOGICAL succession दोस्तों, ECOLOGICAL succession में आपको पहले कहानी बताता हूं, देन आपको समझ आएगी ECOLOGICAL succession क्या होता है। ECOLOGICAL succession, ECOLOGICAL succession का मतलब दोस्तों ये, सपोज मान लो जी आप किसी पहाड़ी इलाके में रहते हो, इस पहाड़ के बीच से एक रोड निकाला जाता है, पहाड़ को काट दिया जाएगा, बिल्कुल काट दिया जाएगा। जब पहाड़ को दोस्तों काट दिया जाएगा तो पहाड़ आप देखेंगे छिल जाएंगे, इसके ऊपर जितना भी प्लांट लाइफ होगी, वेजिटेशन होगी, वो सारे क्या निकल जाएगी। अब ये जो पहाड़ जो होंगे ये नंगे पहाड़ हो जाएंगे, बिल्कुल बेयर हो जाएंगे, बिल्कुल क्या हो जाएंगे, बेयर हो जाएंगे, ठीक है जी, बिल्कुल नंगे पहाड़ हो चुके हैं, बेयर हो चुके हैं, ठीक है भाई, हो चुके हैं। आप देखेंगे कुछ टाइम के बाद, कुछ टाइम के बाद में वहाँ पे आप देखेंगे कि छोटे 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 कुछ पत्ते वत्ते आना शुरू हो गए, एल्गे आना शुरू, या फिर छोटे छोटे पेड़ आना शुरू हो गए, खुद ब खुद, खुद ब खुद, किसी ने लगाई नहीं है वो पहाड़ के ऊपर, खुद ब खुद वो पेड़ छोटे छोटे आना शुरू हो गए। पेड़ नहीं होंगे वो ग्रासेस होंगे, वो ग्रासेस होंगे। देन आप देखेंगे ग्रासेस छोटे छोटे आ रहे हैं, देन ग्रासेस के बाद में छोटी छोटी झाड़ियां टाइप उधर उगना शुरू हो जाएंगे कुछ टाइम में, एक दो दिन में नहीं, मे बी कई साल भी हो सकते हैं, ठीक है, झाड़ियां। और विद टाइम एक टाइम ऐसा आएगा कि जहां पे जंगल जिस हिसाब से थे यहाँ पे पहाड़ पे दोबारा ही वैसे हो जाएंगे, खुद ब खुद हो रहा है, खुद ब खुद हो रहा है। इसी को ECOLOGICAL succession बोलते हैं। कोई भी बेयर इलाका, बेयर ग्राउंड, उसके ऊपर वेजिटेशन आएंगी, वेजिटेशन आने के साथ साथ में ऑर्गेनिजम्स भी आएंगे। अब ये जो ऑर्गेनिज्म आए हैं इसको ये सक्सीड कर लेगा, मतलब दूसरा ऑर्गेनिज्म आ जाएगा, इसको ये सक्सीड कर लेगा। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने अभी आपको बोला, पहले तो आप देखेंगे यहाँ पे ये फोटो है, बड़ी अच्छी तरीके से फोटो दिखाई गई, देखिए आप इधर, यहाँ पे ये रॉक्स हैं, बेयर है, बेयर ग्राउंड है, ठीक है जी। इसके ऊपर ये देखेंगे लाइकन्स एंड मॉसेस आ जाएंगे, ये छोटे छोटे आप देख रहे हैं एल्गे, ग्रीन ग्रीन कलर के, काई जिसको हम बोल देते हैं, ठीक है जी, काई जिसको हम बोल देते हैं, एल्गे जो है ये आ गया। देन आप देखेंगे एनुअल वीड्स, ये छोटे छोटे आपको कुछ पेड़ देखने को मिल रहे हैं। देन आप देखेंगे पेरिनियल वीड्स, ग्रासेस, तो यहाँ पे आप देखेंगे कुछ झाड़ियाँ वाड़ियाँ आ गई हैं। देन श्रब्स आ गई हैं, देन छोटे प्लांट्स आ गए हैं, देन आप देखेंगे बड़े प्लांट्स आ गए हैं और अल्टीमेटली ये फॉरेस्ट में तब्दील इलाका हो जाएगा।
ये जो सक्सेशनल चेंज आ रहा है ना वेजिटेशन में, successional change in vegetation is called ecological succession. इसका मतलब समझना, इसको ECOLOGICAL SUCCESSION समझे, बाकी सब चीजें आसान होने वाली हैं। ECOLOGICAL SUCCESSION का मतलब बड़ा सिंपल है, successive change in vegetation, in organisms, एक पर्टिकुलर इलाके में। आइए अब समझते हैं इसका मतलब। The process by which communities of plants and animal species in an area are replaced or changed into another over a period of time is known as ecological succession. क्या होगा? Communities of plants और animals क्या होंगी? रिप्लेस होंगी, एक के बाद एक, एक के बाद एक। इसी को सक्सेशन बोलते हैं। सक्सेशन का मतलब होता है कोई और आ जाना किसी को रिप्लेस करके, सक्सेशन, सक्सीड करना किसी को। तो यहाँ पे क्या सक्सीड हो रहा है? प्लांट्स और एनिमल लाइफ सक्सीड हो रही है दोस्तों। इसको क्या बोलते हैं? ECOLOGICAL SUCCESSION बोलते हैं। Succession is a universal process of directional change in vegetation. Vegetation में चेंज आता है ना, ठीक है जी, तो डायरेक्शनल चेंज है और एक यूनिवर्सल प्रोसेस है, हर जगह देखने को मिल जाएगा, हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक बात पूछूं, जब धरती बनी होगी, जब धरती बनी होगी तो धरती दोस्तों आग का गोला थी एक, ठीक है। जब धरती बनी हुई तब तो नहीं उसमें पेड़ लगे होंगे, बाद में ही तो लगे होंगे ना। तो ये लगे भी है तो जंगल नहीं एकदम से निकल गए होंगे तो जंगल बन गए होंगे, ऐसा भी नहीं होगा। सक्सेशन हुई है, पहले छोटे छोटे मॉसेस लाइकन्स आए, देन ग्रासेस आए, देन हर्ब्स शर्ब्स आए, देन ट्रीज आए, देन और फिर लास्ट में आप देखेंगे फॉरेस्ट बनते हैं। इसे ECOLOGICAL SUCCESSION बोलते हैं। चलो, succession occurs due to large scale changes और डिस्ट्रक्शन। ये डिस्ट्रक्शन नेचुरल भी हो सकती है, मैन मेड भी हो सकती है, अभी आपको पता लगेगा। The process involves a progressive series of changes. Progressive changes आएँगे with one community replacing another. एक कम्युनिटी दूसरे को हटा देगी, खुद वहाँ पे आके बैठ जाएगी। किसकी? ऑर्गेनिजम्स की, प्लांट्स की। बोला ना पहले ग्रास थे, ग्रास को चेंज करके यहाँ पे हर्ब्स आ गई, शर्ब्स आ गई हैं। पहले मॉसेस काई थी, अब काई की जगह ग्रासेस ने ले ली है, वही है। Until a stable mature climax community develops. और ये सक्सेशन चलती रहती है, चलती रहती है, जब तक कि क्लाइमेक्स स्टेबल कम्युनिटी वहाँ पे ना आ जाए। और वो स्टेबल कम्युनिटी क्या होती है आपके दोस्तों? ज़्यादातर फॉरेस्ट, कोई ग्रासलैंड हो सकता है, ठीक है। तो ये आपकी क्या हो जाएँगी? स्टेबल, आ, कम्युनिटी हो जाएँगी, स्टेबल कम्युनिटी हो जाएँगी। वेट, चलें दोस्तों, ये हमने देख लिया ECOLOGICAL SUCCESSION का मीनिंग। नाउ ये फोटो देख लें आप, ये सक्सेशन की आपकी बहुत बेहतरीन पिक्चर यहाँ पे लगी है, आपको समझ भी आ रहा होगा। स्टेजेस ऑफ ECOLOGICAL SUCCESSION। दोस्तों ये जो ECOLOGICAL SUCCESSION होता है तो कई स्टेजेस में होता है। कितनी स्टेजेस होती हैं? पांच। कितनी स्टेजेस होती हैं? पांच। मैं आपको यहाँ पे लिख के बताता हूँ वो पांच स्टेजेस कौन सी हैं। देखिए नंबर वन स्टेज आपके पास जो होती है वो होती है न्यूडेशन, न्यूडेशन, ठीक है जी। दूसरी स्टेज आपके पास जो होती है वो होती है इन्वेजन। तीसरी स्टेज आपके पास होती है कंपटीशन एंड कोएक्शन, एंड कोएक्शन। चौथी स्टेज आपके पास होती है रिएक्शन। और पांचवी स्टेज दोस्तों जो आपके पास होती है वो होती है स्टेबलाइजेशन, स्टेबलाइजेशन। वेरी सिंपल दोस्तों मेरे समझे, जहां पे सक्सेशन होनी है ना, पहले एक ऐसा इलाका होगा जो बिल्कुल बेयर है, न्यूड है, नंगा है, जहां पे अभी तक कोई भी वेजिटेशन नहीं है, तभी तो उसके ऊपर सक्सेशन होगी। तो पहला जो प्रोसेस होता है वो होता है न्यूडेशन। अब ये न्यूड इलाका होना है किसी भी तरीके से हो सकता है, ये मैन मेड कारण से भी हो सकता है, नेचुरल कारण से भी हो सकता है, मैन मेड से भी हो सकता है, नेचुरल से भी हो सकता है। मैन मेड कैसे? फॉर एग्जाम्पल के लिए रोड बना रहे थे, पहाड़ काट दिए तो पहाड़ नंगे हो गए बेचारे, ढह गए, लैंडस्लाइड्स हो गई, ठीक है। मान लो जंगल में आग लग गई, सपोज आग लग गई, पूरी की पूरी वेजिटेशन चली गई, तो इलाका क्या हो जाएगा? न्यूड हो जाएगा। इलाका क्या हो जाएगा? न्यूड हो जाएगा। तो इसको हम बोलेंगे न्यूडेशन। अब इस न्यूड इलाके पे, जैसे ये देख पा रहे हैं आप फोटो, इस न्यूड इलाके पे कुछ प्लांट्स, कुछ ऑर्गेनिजम्स आके कब्जा करेंगे, इन्वेड करेंगे इस इलाके को, ठीक है जी। वो क्या होगा? मॉसेज होंगे, लाइकन्स होंगे, मॉसेज होंगे, लाइकन्स होंगे। मॉसेज लाइकन्स मीन्स जो आपके ये जो काई वगैरह है ना, उसी को मॉसेज लाइकन्स बोलते हैं। डेप्थ में जाने की आपको जरूरत नहीं। तो यहाँ पे क्या हो गया? इन्वेजन हो गया। दोस्तों इनका जब इन्वेजन हुआ तो दूसरी भी कम्युनिटी यहाँ पे आना शुरू करेगी, दूसरी भी कम्युनिटी यहाँ पे आना शुरू करेगी। अब जब ये आएगी, ठीक है, मॉसेस को ग्रासेस रिप्लेस करने की कोशिश करेगी, दोनों में क्या होगा? कंपटीशन होगा। दोनों में क्या होगा? कंपटीशन। कंपटीशन किसके लिए होगा? न्यूट्रिएंट्स के लिए होगा। फॉर एग्जाम्पल आपने गेहूं लगाया, चावल लगाया, तो आप देखोगे उसमें कुछ जंगली पेड़ भी आके लग जाएंगे, जंगली जड़ी बूटियां लग जाएंगी, ठीक है। तो आप क्या करोगे, गोडी करके वो जंगली जो पेड़ होंगे, पौधे होंगे, उनको आप निकालोगे। क्यों? क्योंकि अगर इसको रहने दिया ये ज़्यादा न्यूट्रिशन ले लेगा और हमारे जो ज़रूरी हमें जो प्लांट्स हैं उसको हमारी न्यूट्रिशन नहीं लेने देगा। मेरी बात समझ रहे हैं आप? तो क्या होगा, इनमें कंपटीशन होगा न्यूट्रिएंट्स के लिए। अब जो ज़्यादा कंपटीशन होगा, जो ज़्यादा एफिशिएंट होगा, वो ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स ले लेगा दोस्तों, ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स ले लेगा। दूसरा जो है वो भूखा मरेगा, दूसरा भूखा मरेगा तो मर जाएगा।
तो यहाँ पे कौन रह जाएगा, जो फिट होगा, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो बेस्ट होगा वो रहेगा यहाँ पे दोस्तों, ठीक है। तो इनका कंपटीशन होगा, कोएक्शन होगा। अब इस कंपटीशन का कोएक्शन का एक रिएक्शन होगा। रिएक्शन क्या होगा दोस्तों, जब ये कंपटीशन कोएक्शन कर रहे होंगे ना, कुछ चेंजेस आपको इस इलाके में देखने को मिलेंगी, अभी आपको पता लगेगा। और लास्ट में जो सबसे बेस्ट होगा वो स्टेबल रहेगा यहाँ पे, बाकी को जाना पड़ेगा दोस्तों, उसको बोलेंगे स्टेबलाइजेशन। यहाँ पे क्लाइमेक्स कम्युनिटी अचीव होगी, इसके बाद में ये ही रहेगा, देन वो चेंज नहीं होगा, उसको बोलेंगे क्लाइमेक्स कम्युनिटी, ठीक है, ठीक है। Nudation, nudation the formation of bare area. Nudation by several reason हो सकता है, वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, फ्लड हो गया, लैंडस्लाइड हो गया, इरोजन हो गया, एटसेट्रा, न्यूड हो गया। Invasion, arrival of the reproductive bodies of various organisms and their settlement in the new bare area. यहाँ पे अराइवल, एंट्री, इन्वेड हो गया है ना, invasion. Competition and coaction, increase in number of species with limited space. एक इतनी जगह में स्पीशीज आ रही हैं, आ रही हैं, तो इनका आपस में कंपटीशन होगा, ऑफ कोर्स किसके लिए होगा, न्यूट्रिएंट्स के लिए होगा। किसके लिए होगा, न्यूट्रिएंट्स के लिए होगा। अगला रिएक्शन, इनके कंपटीशन कोएक्शन का एक रिएक्शन होगा मॉडिफिकेशन ऑफ द एनवायरनमेंट। जहां पे ये आपस में लड़ रहे, भिड़ रहे होंगे ना, through the influence of living organism present on it, reaction cause change in land, soil, water, temperature and area. दोस्तों ये ऑर्गेनिज्म जहाँ पे यहाँ होंगे ना, तो जब आपस में कॉम्पीट कर रहे होंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे डिफरेंट केमिकल चेंजेस होंगे। केमिकल चेंजेस से होने से आप देखेंगे यहाँ पे कई सारी चीज़ों की डेवलपमेंट होगी। फॉर एग्जांपल के लिए सॉइल फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगी। बेयर था ना पहले तो पूरा इलाका, रॉक था एक, तो रॉक टूटना स्टार्ट होगा, विदरिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा, सॉइल फॉर्मेशन स्टार्ट होगी, तो क्या हो गया उसका रिएक्शन हो गया। और लास्ट में हो जाएगी स्टेबलाइजेशन, जिसे हम क्लाइमेक्स बोलते हैं, फाइनल पार्ट क्लाइमेक्स। फाइनल और terminal community become more or less stabilized for a longer period of time. It can mean equilibrium with the climate of the area. Final community is called climax community. यहाँ पे क्लाइमेट कम्युनिटी लिख दिया है, बट इसे हम क्या बोलते हैं, क्लाइमेक्स कम्युनिटी। अभी आएगा। Which is determined by the climate of the region. Example of climate community क्या है, ग्रासलैंड, फॉरेस्ट एटसेट्रा। दोस्तों इसी पूरे प्रोसेस में चलते कितनी स्टेजेस में ECOLOGICAL succession होता है, पांच। ECOLOGICAL succession का मतलब सक्सेशन इन वेजिटेशन, ठीक है। बेयर एरिया है, बेयर एरिया पे, बेयर एरिया मतलब न्यूडेशन, इस बेयर एरिया पे कोई आया, इन्वेजन, इन्वेजन हुआ तो इनका कंपटीशन को एक्शन, इनके कंपटीशन का कोई reaction, change in land form, change in soil, ठीक है जी। और लास्ट में स्टेबलाइजेशन, पांच, ठीक है। अब समझें दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स समझें इधर से। देखो नंबर वन है टर्म पाइनियर कम्युनिटी। एग्जैक्ट सीधे सीधे सवाल आएंगे, सीधे सीधे सवाल। अच्छा जी, आपको बोलेगा ECOLOGICAL succession में पाइनियर कम्युनिटी क्या है, ECOLOGICAL succession में क्लाइमेक्स कम्युनिटी क्या है, सीधे सीधे आपको पता लगना चाहिए, ठीक है। चलो जी, देखो जो पहली स्पीशी आई ना, जो पहली वेजिटेशन इस बेयर एरिया में आके इन्वेड करती है उसको बोलते हैं पाइनर कम्युनिटी। पाइनर का मतलब भी दोस्तों होता है फाउंडिंग फादर, जिसने कोई चीज़ स्टार्ट की हो, जिसने कोई चीज़ स्टार्ट की हो उसको बोलते हैं pioneer community. The first plant to colonize an area आने वाला उसको पाइनर कम्युनिटी बोलते हैं, सिंपल, ठीक है जी। चलो दोस्तों, और जो पहली कम्युनिटी आती है वो पाइनर कम्युनिटी, और जो सबसे लास्ट में रह जाती है, जो स्टेबलाइज कम्युनिटी है, उसको बोलते हैं क्लाइमेक्स कम्युनिटी, क्लाइमेक्स कम्युनिटी, ठीक है जी। पाइनर कम्युनिटी कौन है, हम बोल सकते हैं जी मॉसेज हैं। क्लाइमेक्स कम्युनिटी कौन है, हम बोलेंगे जी फॉरेस्ट है, ठीक है जी। A climax community stable, mature, more complex, long lasting, फिर ये ज़्यादा देर तक टिकती है, बैठती है, ठीक है जी। पॉइनर से लेके दोस्तों क्लाइमेक्स के बीच में आप देखेंगे the stages leading to climax community is called successional stages, series और seral stage. Very very important term दोस्तों। देखिए ये पांच जो आप ये पांच देख रहे हैं ना स्टेप, इनको क्या बोलते हैं, इन स्टेजेस को बोलते हैं सीरल स्टेजेस। क्या बोलते हैं, सीरल स्टेजेस, या फिर बोल देंगे सीरस। क्या बोलेंगे, serous. Seral stages and serous, very important. In stages को क्या बोलेंगे, सीरल स्टेजेस या फिर सीरस, ठीक है। चलो जी, यही बोल रहा है the stages leading to the climax community. पूरे के पूरे जो क्लाइमेक्स कम्युनिटी की तरफ आपको स्टेजेस लेके जा रहे हैं, इनको हम क्या बोलेंगे, सक्सेशनल स्टेजेस या फिर सीरल स्टेजेस या फिर सीरस, ठीक है। Each transitional community is formed and replaced during succession is called stage in succession या फिर सीरल कम्युनिटी। दोस्तों देखो, सीरल कम्युनिटी का मतलब क्या, एक कम्युनिटी दूसरे को रिप्लेस कर रही है, सीरल कम्युनिटी। ट्रांजिशन जो हो रही सीरल कम्युनिटी, दूसरी तीसरी को करेगी सीरल कम्युनिटी, सारी की सारी सीरल कम्युनिटी ही होगी। पाइनर कम्युनिटी, क्लाइमेक्स कम्युनिटी, इनके बीच की सारी की सारी कम्युनिटी क्या, सीरल कम्युनिटी, समझ रहे हैं। सिंपल है दोस्तों, हो गया। चलो जी, टर्म्स भी देख ली, pioneer community, climax community, seral community, seral क्या है, सीरस क्या है, देख लिया। नाउ दोस्तों type of ecological succession, ecological succession के types very important, very very important. देखो दो तरीके की सक्सेशन हो सकती है, primary succession, secondary succession. Primary succession, secondary succession. Primary पहला, प्राइमरी मतलब पहला, सेकेंडरी मतलब दूसरा, बाद में, ठीक है जी। देखो दोस्तों primary succession क्या, मान लो ये एक इलाका है, बिल्कुल बेयर है, बिल्कुल बेयर है, यहां पे कोई भी कम्युनिटी नहीं है, बिल्कुल बेयर है। जब बिल्कुल बेयर इलाके पे दोस्तों एक सक्सेशन होती है, उसको हम बोलते हैं primary succession.
It occurs in lifeless barren areas, जिंदगी नहीं थी, लाइफ नहीं थी, बट यहाँ पे रिसेंटली हमने बोला हैबिटेड एरिया था, लाइफ थी, वो किसी कारण खत्म हो गई थी। बेसिक डिफरेंस है primary succession and secondary succession, very important दोस्तों। नाउ आगे चलेंगे टाइप्स ऑफ सीरल या फिर सीरल स्टेजेस। देखो दोस्तों, किस इलाके में किस काइंड की जमीन में ये सक्सेशन हो रही है, इस बेसिस पे कई सारे डिफरेंट किस्मों की सक्सेशन हो सकती है, जैसे कि हाइड्रोसीर। हाइड्रोसीर दोस्तों, हाइड्रो आपको पता है मतलब क्या है, वाटर। अगर आपकी सक्सेशन एक्वेटिक हैबिटेट में हो, एक्वेटिक हैबिटेट में हो, एक्वेटिक हैबिटेट का मतलब दोस्तों क्या हो गया, पानी वाली वाटर बॉडीज, ठीक है जी। मान लो यहाँ पे एक तालाब था, यहाँ पे सक्सेशन होना शुरू हो गई, तो क्या हो जाएगा, हाइड्रोसीर। क्या हो जाएगा, हाइड्रोसीर, ठीक है जी। दूसरा दोस्तों है लिथोसीर। लिथो का मतलब क्या होता है दोस्तों, लैंड। लिथो का मतलब land. Succession on bare rock surface, किसी भी रॉक के ऊपर ये हो रहा है तो लिथोसीर। अगला है दोस्तों जीरोसीर। जीरोसीर दोस्तों, जीरोसीर वो है जब सक्सेशन आपका ड्राई हैबिटेट में होगा। ड्राई हैबिटेट मतलब डेजर्ट जैसे, ठीक है जी, डेजर्ट जैसे इलाके हैं तो जीरोसीर, ठीक है जी, तो जीरोसीर, ठीक है जी। देन आप देखेंगे दोस्तों सामोसीर सैंडी एरियाज में, रेतीले इलाके, ठीक है। हालोसीर सेलीन सॉइल और वाटर। हालोसीन मतलब हालो वर्ड याद रख लेना, हालो जो है it is related to saline, ठीक है जी। अगर तो आपकी सॉइल जो है वो नमक वाली सॉइल है या पानी जो है खारा पानी है तो इसको बोल सकते हैं। एंड सीनाइल जो है दोस्तों, चलो जी, ये बोलता है succession of micro organism dead matter, ठीक। इनमें से अगर आप दोस्तों ज़्यादा ना याद रखें, कम से कम हाइड्रोसीर, जीरोसीर, लिथोसीर एंड हॉलोसीर, ये चार याद रख लें, इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में पूछ लिए जाएँगे, ठीक है जी। चलो जी दोस्तों, तो ये थी हमारी ecological succession, types of ecological succession. अच्छा जी, उसके बाद में, आ, stages in ecological succession, important terms, pioneer community, ठीक है, क्लाइमेक्स कम्युनिटी, और बीच में सीरल कम्युनिटीज दोस्तों। पाइनर पहला, क्लाइमेक्स लास्ट दोस्तों, ठीक है। और जीरो सीर, हाइड्रोसीर, लिथोसीर, ये सारी हमने बातें देख ली। होप आपको वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मेक श्योर लाइक कर दिया करो यार, कमेंट भी करा करो, आप मेरे को अच्छा लगता है आपका कमेंट देख के, ठीक है जी। चलो जी, आ, जब ये, आ, टॉपिक कंप्लीट हो जाएँगे, टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ आप मुझसे ले सकते हैं, मुझे मैसेज करेंगे तो आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। बट लेट, आ, पहले कुछ टॉपिक्स हमारे ख़त्म हो जाएँ, देन ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपके पास मैं शेयर कर दूँगा। ये देख सकते हैं आप, ये पूरे का पूरा पीडीएफ है, ठीक है। इसमें मैं इसलिए नहीं देता हूँ क्योंकि एडिशन होती रहती है, इसमें एडिशन होती रहती है, तो जब वो पूरा बन जाएगा फिर ही लेने का आपका बेनिफिट है। चलो जी, thank you, have a nice day.